क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से। क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
नमस्कार दर्शकों, मैं हूँ आपके साथ नेहा शर्मा। स्वागत करेंगे हमारे इस खास कार्यक्रम kundli darshan में। इस कार्यक्रम में हम आपको आज जानकारी देंगे शनि देव के बारे में, शनि ग्रह, जिन्हें न्यायप्रिय देवता कहा जाता है, जिन्हें कहा जाता है कि शनिदेव हमेशा सच का साथ देते हैं। और शनिदेव एक ऐसे ग्रह हैं, हम कह सकते हैं, जो कि एक फकीर को राजा बना सकते हैं और राजा को फकीर बनाने में उन्हें पल भर भी नहीं लगता। इसीलिए शायद हर इंसान शनिदेव से डरता है। शनिदेव को लेकर हमारे मन में एक बहुत भ्रांति फैली हुई है कि शनिदेव हमेशा बुरा ही करते हैं। क्या ये इस भ्रांति में कहीं तक सच्चाई है? क्या वाकई में शनिदेव हमेशा बुरा करते हैं? क्या शनिदेव हमेशा सबका अहित ही चाहते हैं? क्या है ये शनि ग्रह और किस तरह से ये हमारी कुंडली पर अपना प्रभाव डालते हैं? kundli darshan किस तरह से हम कर सकते हैं, कैसे हम अपनी कुंडली के बारे में जान सकते हैं, ये सारी बातें आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से बताएँगे। शुरुआत करेंगे इस कार्यक्रम की और स्वागत करेंगे हमारे साथ मौजूद फलित ज्योतिष विशेषज्ञ पंडित चंदन शांडिल्य जी का। नमस्कार पंडित जी। पंडित जी, शनि ग्रह के बारे में मैंने आज दर्शकों को बताया कि आज हम उसके बारे में उन्हें जानकारी देंगे।
जी।
शनि के बारे में आ, ऐसा कहा गया है कि बहुत टेढ़े ग्रह हैं, ऐसे भी कहा जाता है, बहुत टेढ़े हैं और बहुत हमेशा बेकार ही करते हैं। अगर किसी की कुंडली में मान लीजिए किसी को कोई दोष लग रहा है या फिर कोई परेशान है बिना कुंडली दिखाए, तो सिर्फ एक शब्द उससे कह दो कि लगता है तेरा शनि खराब चल रहा है, वो आधा वैसे ही परेशान हो जाएगा। आप मुझे बताएँ शनि ग्रह किस तरह से रोल प्ले करता है?
आपने नेहा जी एक बहुत अच्छी बात है यहाँ पे बताई कि शनि एक ऐसे ग्रह हैं जो न्यायप्रिय हैं और न्यायप्रिय इंसान कभी भी अन्याय नहीं कर सकते।
हम्म, सही कहा।
तो शनि को खामखा बदनाम किया जाता है। शनिदेव ने आज तक किसी का अहित नहीं किया है।
जी।
शनिदेव एक ऐसे जज की भूमिका निभाते हैं कि उनके सामने जिरह हो जाती है। जैसे किसी कोर्ट में आपका फैसला होता है, दो दो वकील वहाँ पे जिरह करते हैं। यदि आपके ऊपर दोष साबित होगा फिर जज को फैसला सुनाना ही होगा। तो वो सिर्फ फैसला सुनाने का काम करते हैं। अगर आपने अच्छे कर्म किए हैं तो आपको अच्छा फल मिलेगा, यदि आपने बुरे कर्म किए हैं तो आपको बुरा फल भुगतना ही होगा। और ये भगवान श्री कृष्ण ने गीता में भी लिखा है। तो आप भगवान श्री कृष्ण को तो बुरा नहीं बोलते हैं, फिर शनिदेव को क्यों बुरा बोलते हैं? तो आज हम बात करेंगे शनिदेव के बारे में। अक्सर अक्सर देखा गया है कि लोग शनिदेव के नाम से घबरा जाते हैं। नेहा जी ने अपने शब्दों में बहुत अच्छे तरीके से बताया कि शनिदेव का नाम सुनते ही लोगों के जिस्म में सिहरन उत्पन्न हो जाती है। शनिदेव आखिर हैं क्या? अक्सर लोग जन्म के समय कहीं बच्चा के जन्म साढ़े सात में तो नहीं हुआ, गोचर में शनि कहीं मेरे राशि मेरे लग्न पे तो नहीं चल रही, कहीं मेरे ऊपर ढैया तो नहीं है, कंटक तो नहीं है, बहुत सारे शब्द शनि के लिए बना दिया गया है। और आज अक्सर देखा गया कि भारतवर्ष में शनिदेव की मंदिर दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और लोग लाखों की तादाद में वहां पहुंचते हैं। शनिदेव एक ऐसा देव है।
हम बढ़ेंगे अपने पहले कॉलर की तरफ। अवधेश जी हैं फर्रुखाबाद से। अवधेश जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार मैम।
राधे राधे।
नमस्कार जी, बताएं Awadhesh ji, date of birth?
Sir मैं, मैं अपने मिसेज के बारे में जानना चाहता हूँ।
Date of birth
date of birth है बाईस तेईस नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर, जीरो जीरो पंद्रह ए एम।
बाईस बाईस नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर।
बाईस तेईस नवंबर मिड नाइट है, जीरो जीरो पंद्रह ए एम।
अच्छा, तेईस नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर ना, और जीरो जीरो
हाँ हाँ, पंद्रह ए एम,
पंद्रह A M. Birth place
Kanpur.
Kanpur. Wife का नाम बताएं,
अनुपमा।
सवाल पूछे उनके बारे में।
इनका तबीयत ठीक नहीं रहता है।
देखिए, सबसे पहले तो आप अपनी वाइफ का नाम फिर से बताएं।
अनुपमा।
अनुपमा जी। अनुपमा जी की कुंडली जो बनती है सिंह लगन की कुंडली बनती है, और सिंह लगन की कुंडली और राशि का स्वामी, इनकी राशि जो बनती है तुला राशि बनती है। और आज हम बात कर रहे हैं शनिदेव के बारे में। सबसे बड़ी बात कि आपकी पत्नी जी की समस्या जो मैं देख रहा हूं 26 नवंबर क्या बड़ी है
जी सर।
स्वास्थ्य में, 26 नवंबर
हाँ, स्वास्थ्य ठीक नहीं, दो साल तो स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है।
बिल यही दो साल से सम, समय जो टाइम ऑफ पीरियड खराब है, क्या यही दो साल है?
जी सही है बात। और कब तक रहेगा ये?
जी देखिए, हालांकि इनके कुंडली में दशा भी शनि की मिली, लेकिन एक्चुअली सबसे बड़ी बात है शनि से सूर्य का षडाष्टक योग बना हुआ है, छह आठ की दशा एक्सिस बनी हुई है जो बैठे हैं एक दूसरे से, लग्नेश का शनि के साथ और दशा शनि की और छह आठ में बैठना निश्चित रूप से रोग ऋण शत्रु उत्पन्न करना। आपको सिर्फ एक छोटा सा कार्य करना है, एक छोटा सा कार्य करना है, अपने पत्नी जी को दुर्गा सप्तशती में सब श्लोकी है, उसमें एक छोटा सा श्लोक है, आप अगर संस्कृत जानते होंगे शायद समझ सकते हैं। जानते हैं संस्कृत आप?
हाँ, पढ़, आता है पढ़ना सब बताइए आप।
बिल्कुल, तो आप मंत्र भी सुन लें, याद होगा आपको। रोगान शेषान अपहंसि तुष्टा रुष्टा तु कामान शकलान भेष्टान त्वमाश्रितानां न विपन्नराणां त्वमाश्रिता हयाश्रितां प्रयन्ति। इस मंत्र को माता रानी के सामने सात लौंग, सात इलायची और सात बतासे करके आप इस मंत्र को अपने पत्नी जी को बोले, जाप करने के लिए। और प्रत्येक शनिवार तिल के तेल का दीपक जलवाएं और कुछ नहीं, ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनिश्चराय नमः, इन मंत्रों का 108 बार जाप करवाएं। निश्चित रूप से शनिदेव की कृपा यदि होगी और साथ ही साथ माता रानी की कृपा होगी तो बहुत जल्द आपकी पत्नी जी स्वस्थ हो जाएंगी। वैसे 2017 तक इनका समय कोई ज्यादा अच्छा नहीं है। राधे राधे।
अगले कॉलर की तरफ हम यहाँ पर बढ़ेंगे। मनीष हैं टोंक राजस्थान से। मनीष जी स्वागत है आपका।
हाँ जी सर नमस्कार जी।
हरिओम नारायण, राधे राधे।
सर मेरी मेरा जन्म है चौबीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे।
24 जनवरी 1990, टाइम?
टाइम रात के मैडम साढ़े आठ के नौ के बीच में है, मेरे को फिक्स याद नहीं है।
साढ़े आठ से नौ के बीच में। अच्छा, जन्म का स्थान?
टोंक राजस्थान है।
टोंक राजस्थान। सवाल पूछें आप।
सर मैं वो मैडम मेरी क्या है तबीयत बहुत खराब रहती है।
तबीयत।
नाम क्या बताया इन्होंने?
इनका नाम है मनीष।
मनीष जी। मनीष जी अक्सर अगर देखते हैं कि किसी की भी, किसी भी पंडित के पास आप जाएंगे तो कोई भी पंडित जिसको ज्योतिष का ज पता होता है, ज का मतलब ज्योतिष का सबसे पहला वर्ड, जैसे इंग्लिश में ए बोला जाता है, तो लग्नेश को देखते हैं। किसी भी पत्रिका का भाव को यदि अवमूल्यन करना है, ज्योतिष की गणना कैसे करनी है, फलित कैसे किया जाता है, इसके लिए हम लग्नेश को देखेंगे। और लग्नेश, लग्न का स्वामी सूर्य बनता है आपका, और लग्नेश आपके पत्रिका में बैठे हुए हैं शनि के राशि में। शनिदेव और सूर्य के बीच में पिता और पुत्र का संबंध है, लेकिन लग्नेश और सूर्य का, लग्नेश का छठे में जाना, रोग ऋण शत्रु स्थान पे जाना और शनि के घर में जाना, और शनि से सूर्य का संबंध दो बारह की दशा एक्सिस, तो यहां भी आपका शनि फैक्टर काम कर रहा है। शनिदेव सूर्य के साथ संबंध अगर यदि कभी भी बनाता है तो निश्चित रूप से वो संबंध अच्छे नहीं माने जाते हैं। आपको विशेष आराधना करना है। ताम्र पात्र में, तांबे के लोटे में आपको कुमकुम डालने हैं और साथ में एक मंत्र आपको बताता हूं, उस मंत्र को करना है ओम आदित्याय विद्महे भास्कराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्। इन मंत्रों के जाप के साथ भगवान सूर्य की आराधना करना है और साथ साथ शनिवार के दिन अपने हाथों से सवा मुट्ठी उड़द नदी में प्रवाहित करना है। राधे राधे।
चलिए, छोटा सा उपाय आपको बताया गया, इसे आप कीजिएगा, लाभ होगा। अगर आप भी ऐसे उपाय जानना चाहते हैं, बहुत छोटे लेकिन अचूक, तो उसके लिए आपको लेना होगा आचार्य जी का मार्गदर्शन। और आप जानते हैं कि आपकी सुविधा में एक कदम आचार्य जी ने आपकी तरफ बढ़ाया है, और वही कदम यह है कि आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट लेकर भी अब आचार्य जी का मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं। मतलब ये, अगर आप दूर रहते हैं, आ, अभी ठंड का भी वक्त है, तो लोगों को ये परेशानी होती है कि इतनी दूर से हम कैसे आए मिलने के लिए, तो परेशान मत होइएगा। आप लोग अब टेलीफोन के माध्यम से भी अपनी परेशानी का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है कि जो नंबर्स इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर है, आपको उन नंबर्स पे फोन करना है, अपना टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट बुक करना है। जो वक्त आपको दिया जाएगा टेलीफोन पे बात करने के लिए, उस वक्त आपकी आचार्य जी से बात होगी और टेलीफोन पर ही आचार्य जी आपको आपकी कुंडली के बारे में बताएंगे, कौन सा ग्रह क्या कहता है, किस भाव में बैठ के क्यों वो परेशानी दे रहा है, क्यों वो लाभ दे रहा है और उसका उपाय क्या हो सकता है।
मतलब ये कि अब आप टेलीफोन के द्वारा ही उपाय जान सकते हैं। तो फौरन से टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट लेने के लिए संपर्क कीजिएगा, नंबर्स आपके सामने हैं। और आ, दो कुंडली में शनिदेव अपना नेगेटिव प्रभाव दिखा रहे थे, तीन तीनों कुंडली मतलब अभी तक जितना हमने देखी है, तो आपने अभी तक यही बताया तीनों में देख के कि शनिदेव ये कर रहे हैं तो आप ये उपाय कर लीजिएगा।
तीन कुंडली में
मतलब यही दर्शक ये कहते हैं कि शनिदेव हमेशा बुरा ही करते हैं। अब तीनों कुंडली में देखा तो शनिदेव नेगेटिव प्रभाव ही दे रहे थे, तो हमेशा नेगेटिव ही देते हैं क्या?
नहीं, हमेशा नहीं नहीं। ज्योतिष में शनिदेव किस भाव के स्वामी है और शनिदेव और सूर्य में कभी संबंध नहीं बन सकता। एक उजाले के सूचक है, पिता पुत्र है, लेकिन सबसे परम शत्रु हैं।
पिता पुत्र भी हैं दो। हाँ हाँ
एक उजाले का सूचक है, एक अंधेरे का।
हाँ,
आप अभी एक छोटी सी बात बताएँ, इंडिया का प्राइम मिनिस्टर वो भी अपने आप को सुपर पावर मानता है और सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस होते हैं वो भी सुपर पावर मानता है।
बिल्कुल
तो दोनों ही सुपर पावर यदि आपस में टकराएँगे तो कहीं ना कहीं एक आत्मभावना, एक द्वंद्व होता है।
द्वंद्व हो एक तरीके से। हाँ
तो ये परस्पर द्वंद्व के वजह से आपस में बनती नहीं, एक अंधेरे का सूचक, एक उजाले का सूचक है। अब बात करते हैं शनिदेव करते क्या है।
जी,
यदि किसी की पत्रिका में शनि बलवान हो तो क्या करेंगे? ऐसे लोग अक्सर सबसे पहले तो न्यायाधीश बनने के लिए बहुत अच्छी बात है, जज बना देते हैं, जज बना सकते हैं, जज बनाते हैं।
जज कह सकते हैं हम। हाँ
ऐसे लोग कठोर भी होते हैं, मतलब न्यायप्रिय इंसान होते हैं, आपके हक में फैसला सुनाएँगे। विश्लेषण करने की क्षमता इनकी बहुत अच्छी बढ़ जाती है। एक ऐसा छोटा सा आंदोलन जिसमें अचानक से जन विशाल जन समर्थन निकल जाए, हाल ही में आपने देखा है, किसी का नाम लेना उचित नहीं है, और उस जन जन समर्थन में जनता की इतनी सपोर्ट मिल जाए, क्योंकि शनिदेव जनता की प्रतिनिधित्व करते हैं, कि इतना ज्यादा सपोर्ट मिल जाए कि उस आक्रोश के वजह से, उस जनता के जन समर्थन के वजह से वो इंसान आगे चल के देश का बहुत बड़े पद पे बैठ जाए।
अभी अभी हाल हाल ही में पीछे हुआ था हमसे। हाँ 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 बिल्कुल,
तो उसमें उनकी कुंडली में निश्चित रूप से शनि बलवान है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि शनि बलवान नहीं है। अगर शनिदेव की कृपा नहीं होती तो जन समर्थन मिलता ही नहीं। और यदि आप राजनीतिक भी बनना चाहते हैं, एक अच्छा राजनेता बनना चाहते हैं, जनता का सपोर्ट चाहते हैं, तो आपको शनिदेव की कृपा मिलनी ही चाहिए, क्योंकि जनता की कृपा के लिए शनिदेव आपको जरूरी है, वो बहुत जरूरी है।
वो जरूरी भी है। और
जनता को शनिदेव देखते हैं। दूसरा, श्रमिक, यदि आप लेबर कॉन्ट्रैक्टर हैं, मजदूर हैं, मजदूर के लिए भी शनिदेव देखेंगे।
मजदूर, हाँ।
एक मजदूर मजदूरी करता है, वो भी शनिदेव की पूजा करें। अगर मजदूर का काम करते हैं आप तो भी आप शनिदेव की पूजा करें। शनिदेव आपसे नाराज हैं तो आपको काम नहीं मिलेगा। मशीनरी काम, जैसे road roller, ditch, crane machine, यदि इन सब का आप काम करते हैं, आप मशीन चलाते हैं तो भी, अगर मशीन का बिजनेस करते हैं तो भी आपको शनिदेव की आराधना करनी चाहिए। इसके साथ साथ कुछ लोग भिखारी होते हैं, अंधे होते हैं, कोढ़ी होते हैं, लंगड़े होते हैं, इनके लिए भी शनिदेव को देखेंगे। साथ साथ सबसे बड़ी बात, कुत्ते, कौवे, इन सबको भी हम शनिदेव से देखते हैं। शनिदेव और कुछ विशेष प्रभाव डालते हैं, कुछ विशेष चीजों में हमें लाभ देते हैं। यदि शनि किसी जातक का बलवान हो तो सिर्फ ऐसा नहीं कि हमें राजनेता ही बनाते हैं, शनिदेव भी हमारे जीवन में अचानक से एक ऐसे मुकाम पे पहुँचा देते हैं जिस मुकाम को शायद हमने कभी नहीं सोचा है। शनिदेव सिर्फ हमेशा बुरा नहीं करते हैं। जरूरी है यदि आपके कुंडली में शनिदेव बुरा कर रहे हैं तो किस वजह से बुरा कर रहे हैं, समस्या वहाँ जानना है, ना कि आप शनिदेव के बारे में कुछ भी उल्टा बोलें। आप एक सर्प को बोलते हैं कि सर्प बुरा करता है, भगवान शिव शंकर ने उनको अपने गले में डाल रखा है, उन्हें तो बुरा नहीं कर रहे। आप बोलेंगे वो भगवान है। आप भी देखो, जब तक आप सांप को नहीं छुओगे तब तक सांप आपको नहीं डसेंगे। तो आप शनिदेव सिर्फ जज का काम करेंगे। अब शनिदेव के बारे में एक और विशेष धारणा है, कि यदि आपकी पत्रिका में शनिदेव उच्च के हो, बलवान हो, जैसे कि शनिदेव अक्सर तुला राशि में उच्च के माने जाते हैं, तुला राशि में उच्च के माने जाते हैं, और यदि शनिदेव बलवान है और योग कारक भी है तो निश्चित रूप से ऐसे जातक अक्सर बहुत बड़े पद पे प्राप्ति कर सकते हैं। ऐसे लोग रियल एस्टेट के काम, जैसे मकान बनाना और मकान बना के बेचना, बिल्डर्स के लिए, बिल्डर्स के लिए शनि का बलवान होना बहुत जरूरी है। आपने प्रॉपर्टी में अपने आजमाए, अभी अक्सर हमारे पास एक पीछे ही कॉल्स आए थे कि पंडित जी हम तो यहाँ पे मेन रोड पे हमने प्रॉपर्टी डीलर का काम शुरू किया है और पिछले 20 साल से हमने काम शुरू किया है, लेकिन हमें लाभ नहीं मिल रहा है, ना ये मुझे जीने दे रहा है, ना ये मरने दे रहा है। तो आप ये देखो आपके कुंडली में शनिदेव आपको लाभ दे रहे हैं या नुकसान दे रहे हैं, और यदि लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो इनकी कुंडली को जब देखा गया तो पता चला शनिदेव इनके अरिष्ट हैं। तो बिल्डरों के लिए भी आप बिल्डर तो बना, बन जाएँगे, करोड़ों का धन कमाना चाहते हैं, लेकिन शनिदेव जब तक मेहरबान नहीं होंगे तब तक आप बिल्डर के भी कार्य को संपूर्ण नहीं कर सकते। इसके अलावा राजनयिक, राजदूत, ऐसे माध्यम का वाला काम भी शनिदेव करवाते हैं और कई बार उपासना के कार्यों को भी शनिदेव करवाते हैं। तो जरूरी है कि आपके पत्रिका में शनिदेव करते हैं अरिष्ट या शनिदेव करते हैं आपका भला, इन बातों को जानना। और यदि शनिदेव किसी भी प्रकार से समस्या उत्पन्न करते तो क्यों करते हैं, इन बातों को जानना है। शनिदेव कभी भी आपका बुरा नहीं करेंगे। और एक बात हमेशा याद रखें कि चाहे सुख हो चाहे दुख हो, प्रभु को ना विसारें, प्रभु को याद करें, क्योंकि बगैर प्रभु को याद किए आपका कभी इस जगत में कोई भी इंसान भला नहीं कर सकता। इस दुनिया में आज बहुत सारे पंडित हैं, बहुत सारे लोग हैं, बोलते हैं मुझे मेरे चरणों में करो कोटि कोटि प्रणाम। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। आपको कोटि कोटि प्रणाम करना है तो उस परम पिता परमेश्वर को करना है, जो यत्र तत्र सर्वत्र संपूर्ण चराचर जगत में निरंकार रूपी ब्रह्मांड में व्याप्त हैं। और अपने कुंडली से, क्योंकि कुंडली को नौ ग्रह, सत्ताईस नक्षत्र, बारह राशि और बारह भागों में बांटा गया है, इनके बारे में आपको बताना है।
चलिए, बिल्कुल आपने बहुत अच्छी जानकारी दी और मुझे लगता है कि एपिसोड भी यहाँ खत्म होने वाला है, लेकिन शनिदेव के बारे में मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारी बातें हैं अभी और जो हमारे दर्शकों को जाननी चाहिए। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि शनिदेव को लेकर अगली जानकारी हम नेक्स्ट एपिसोड में देंगे?
बिल्कुल, कभी आगे फिर देंगे।
चलिए, आगे आपको जरूर ये कभी जानकारी दी जाएगी शनिदेव को लेकर, क्योंकि वाकई में ये एक ऐसा ग्रह है कि इसके बारे में आप जितनी बात करो उतना ही कम लगता है। घंटों, बहुत दिन बीत सकते हैं शनिदेव ग्रह पर चर्चा अगर हम करते हैं तो। लेकिन फिलहाल आपको सिर्फ इतना जानना है कि आपको शनिदेव से घबराना नहीं है। शनिदेव न्यायप्रिय देवता है, बस आप इतना ध्यान रखिएगा कि शनिदेव अगर आप बुरा करते हैं तो किसी के साथ झूठ बोलते हैं, किसी को सताते हैं, किसी के आप हक को मारने की कोशिश करते हैं, अगर आपका शनि उच्च का है तो भी वो आपको नेगेटिव प्रभाव देगा। इस बात का आप लोगों को ध्यान रखिएगा। इसलिए बेहतर ये होगा भाईचारे से रहें, एक दूसरे के साथ प्रेम भावना सद्भावना के साथ हम रहें और कभी किसी का बुरा ना चाहें। शनिदेव आपको अपना अच्छा प्रभाव देना शुरू कर देंगे। शनिदेव आपकी कुंडली में किस प्रकार से प्रभाव डालते हैं, अगर आप ये जानना चाहते हैं, उसके लिए आपको करवाना होगा अपना कुंडली का दर्शन, और कुंडली का दर्शन करेंगे आचार्य जी। देर मत कीजिएगा, टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं या फिर पर्सनल कॉल करें, नंबर है आपकी टीवी स्क्रीन पर। आपका शुक्रिया यहाँ आने के लिए। आपसे चाहेंगे इजाजत, नमस्कार।
क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।